आप सभी का धन्यवाद कि आपने इस महारैली में आकर हमारी बातों को सुनकर हमारा समर्थन किया है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. ऐसा कहना है Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav का। राजद की रविवार को महारैली थी। patna के गांधी मैदान में लाखों की संख्या में भीड़ जुटी। एक तरफ जहां Tejashwi Yadav ने मंच से हुंकार भरी, तो वहीं हुंकार भरने के बाद तेजस्वी यादव जनता को धन्यवाद करते हुए नजर आ रहे हैं। तेजस्वी यादव अपने सोशल मीडिया पे धन्यवाद का एक पोस्ट शेयर करते हैं और लिखते हैं, patna के गांधी मैदान में जन विश्वास रैली के जरिए मोहब्बत और उम्मीदों को जन सैलाब लाकर आपने एक नया इतिहास रच डाला। ऐसा लगा मानो पूरा Bihar ही गांधी मैदान में उपस्थित होकर नए Bihar का नया अध्याय लिखने को समर्पित और आतुर है। 22 फरवरी को ही patna के गांधी मैदान में रैली करने का निर्णय लिया गया था। मात्र 8 से 9 दिन की तैयारी, खराब मौसम और 15 घंटों की लगातार बारिश के बावजूद भी आपने पूर्व से सभी रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं। इतिहास लिख डाला है। मैदान में जितनी संख्या थी उतनी ही बाहर सड़कों में जाम में फंसी गाड़ियां भी थी। इतने कम समय में इतनी बड़ी रैली का आयोजन अद्भुत, आश्चर्यजनक, अद्वितीय और अकल्पनीय है। Bihar के बदलाव की इस यात्रा में भागी बनने के लिए आप सभी को हृदय से कोटि कोटि आभार प्रकट करता हूं। मैं आप सभी को वचन देता हूं कि Bihar के हर घर में नौकरी, रोजगार, अधिकार और विकास का सूरज पहुंचा कर ही दम लूंगा। गांधी मैदान से भरोसे और प्रगति को जो नया सूर्योदय हुआ है वो Bihar के विकास की नई पटकथा लिखेगा। कल की तारीख को भविष्य का Bihar हमेशा याद रखेगा। एक नए क्रांतिकारी बदलाव लाने के लिए हर एक Bihar वासियों की उम्मीद को सच में परिवर्तित करने के लिए हर धर्म, जाति, वर्ग, हर समुदाय, किसान, मजदूर, नौजवान, बुजुर्ग जिस तरह से कंधे से कंधा मिलाकर हमारे साथ चल पड़े हैं, वो नए Bihar की नींव रखने में हम योगदान देंगे। जन विश्वास महारैली को आपने जन तीर्थ रैली में तब्दील कर दिया। इस रैली को असाधारण, अकाल्पनिक और अलौकिक रूप में सफल बनाने के लिए आप सभी को हृदय से पुनः बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आप जन विश्वास से ही जन विकास होगा। तेजस्वी यादव, राजद नेता। आपने देखा Tejashwi Yadav ने जन विश्वास महारैली में आई भीड़ को धन्यवाद किया है और कहा है कि आपकी इस भीड़ ने मुझे शक्ति दी है और मैं आपसे ये वादा करता हूं कि Bihar के हर घर में सरकारी नौकरी होगी, रोजगार होगा, विकास होगा। patna के गांधी मैदान से जो मैंने वचन दिया है, जो मैंने वादे कहे हैं, वो सारे वादे मैं पूरा जरूर करूंगा। अब देखना होगा Tejashwi Yadav ने जो जन विश्वास रैली की शुरुआत की और जन विश्वास रैली जो लगातार चली 10 दिनों तक, इस रैली का असर 2024-25 पे कितना पड़ता हुआ नजर आता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।